33 सीट कॉंग्रिस लड़ेगी, हमरा एलाइन से घारके मुख्यमोर्चार यदि और सिक्रिम सिप्याई के साथ पून बहमत के साथ हम दो सरकार बनाने जा रहे हैं 24 में अमर बावरी बोरोक लाड़ी भानू बोरोक लाड़ी बावुलाल जी बोरोक लियर रंधीर सिंग, बोरोक लियर जारकन कॉंग्रिस की बैठक दिल्ली में हुई और लगतार विरहांसभा चुनाओ को लेकर के बैठकों का दाव शुरू हो चुका है और 33 सीटों पर किस तरीके से कॉंग्रिस चुनाओ लड़ी इसको लेकर के मन्थन हुआ कॉंग्रिस ने 33 सीटों पर चुनाओ लड़ने की तैयारी जो है वो शुरू कर दे क्योंकि 2019 में जो सीटे मिली थी उसी अधार पर एक बाफे से कॉंग्रिस तैयारी कर रही है अब बिल्कु देखिए मैंदम लोक सबा चुनाओ खतम हो गया है और अब बिदान सबाय है 33 सीट कॉंग्रिस लड़ेगी हमारा एलाइन से जहार कर मुक्ति मोर्चा आर्यडी और सीपियम सीपियाए के साथ तो हम लोग हमबक कर रहे हैं कर राहूल जी थे हमारे खड़के साहब थे मीर साहब थे वहां पर तो सारे सिरियर्स लोगों को बुलाया गया था और सबको टाक्स दिया गया ज्वाबदी दी गई तो निशी तोर पर हमें लगता है कि राहूल जी अगर तीन तीन चाचरे घंटा बैठक कर रहे हैं आज तक इत्यास में कभी नहीं हुआ ऐसा लेकिन राहूल जी काफी गमीर है जारकों को लेकर और हमें लगता है कि यहां से उनको काफी एफट मिलेगा इस बार और इस बा बोली चुके हैं अब ठीजैंगे सबसे बड़ी बात है कि जो हमारा एरिया है वहां भाजपाहार गई तो हम लोग ठैवल और बुझूद कर रहे हैं हमारी चमपई सोरेंजी इतना अच्छा काम कर रहे हैं एफट दे रहे हैं सब काम कर रहे हैं सारी महिलाओं को एदमेट एक हजार रुपिया भाजपा कार्टाओं को भी हम कहीं है आओ पैसा ले लेके जार रुपिया लेजिन ब र लोग भी कर रहे हैं यार हम लोग दो चमपई सोरेंजी को इतना नहीं मान रहे थे वह तो है अच्छा जीवाजीवीव काम कर रहे хara जै थे तौन पूरा सब्सकुल दे जारे है ऑंड़ मोड़े है अ को बड़ हम लोग देखें बड़ बुला नहीं है हम्वास करते हैं औ अगर हम भाजपा करें कि हम 50 पर आगे हैं तो यह लोग सभा था व्यक्तित्व जाता है भानुजी का मैं सुन रहा था बात क्या क्या बोले जा रहे हैं इतना उत्साहित है लेकिन उपरी उत्साहित है भीतर से खोकला हो चुके हैं यह लोग और आप देख लिएगा कि हम लोग कमजोर नहीं है हमारे एक से उमिद्वार है हमारे एक से परत्यासी है और अगर हम 29 बोल चित्रों में तो 29 सीट हम जीती जीती रहे हैं और हमें जैनल सीट कितना लाना है 15 सभी सिट जे में और कॉंग्रेस आज दी लाएंगे क्या हूं बहुमत के साथ हम लोग सरकार बनाने जा रहे हैं 27 में और आप देखते होंगे कि राहुल जी का यहां मोर्टिंग भी हो कर गया है तो ऐसे में भाजपा के पास कोई शवी नहीं है को इस्टार परचारग भी नहीं है इनकी पास बाहर से बोरो लाकर ही सुचते हैं कि हम धारसाइक कर देंगे तो अपना देखना छोड़ दें भानुजी से मैं कहूंगा कि भानुजी इर्फान अंसारी है और कि अगर अगर अपने नेताओं को जो जमीनी कार्यकरताओं को अस्थानी नेताओं को जो दिन रात पार्टी के लिए काम करता है उसको अगर आप महत देते तो अमनों कुछ समझ सकते थे शिपी सिंग्गों घर घुषा दिया परचारा चाय पकोड़ा खा रहा है अब देख से प्रभी पोडो में चाय बना रहे हैं अर्व यह बिधायक है जनता ने विधायक बनाया भाजपा ने जब आपको चाय पकोड़ा खिलाइक बना दिया तो जनता क्या करें कि बद लाड़ी बावुलाल जी बोरो पिलियर रंधीर सिंग बोरो पिलियर तो अभी आंकर करें हैं तो इससे आप देख से कहां बिड़े गए लोग हम लोग लिए कि बल्लेवाज का प्लिए इरफान सारे सब कुदारा साइग कर दो हमारे जो विधायक दल के नेता की लगता चर सीट जानी चाहिए और वन्म मैं वन पोश्ट की बात हो रही है तो जुनकों भी मिले अना अगर को PUBG अगर बिदायक दल करनेता अंथा तो मंत्री पूझ कुझ यह मां जा अ लड़ना है पर हमें लगता है कि मीर शाहब राजिस ठाकुर जी काफी अनुववी हैं जो भी निने वोग लेंगे जो भी फैसला लेंगे और हम दो काम करेंगे समय कम है काम ज्यादा है टाक्स ज्यादा है यह देगे यहाई साथ डॉक्टर इर्फान सारी जुन्होंने साफ पर कहा कि इस बार यह देटी सीटों पर बहुत मजबूदी के साथ हम चुनाओ लड़ेंगे और साथ ही साथ है बीजेपी को यहाँ पर सीधी सीधी टककर जो है वो मिलने वाली है और एक बार पर से 24 में हमारी सरकार बनेगी फिलाल इस खबर में मसरतत नहीं सही होगी शु